तो EXAM मित्र में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आशा करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे AIIMS NURSING का जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी किया गया है उसके रिगार्डिंग। आपका एग्ज़ाम पोस्टपोन हुआ था, लेकिन एग्ज़ाम पोस्टपोन होने के साथ में दोस्तों आपका एग्ज़ाम शेड्यूल भी जारी कर दिया गया है। तो आप अपना स्टेटस कब चेक कर सकते हैं फाइनल रजिस्ट्रेशन का, आपका एग्ज़ाम कब होगा, तो डिटेल्स में आपको इस वीडियो में जानने को मिलेगा। आप वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखिए। और दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को जरूर दबाइए, जिससे कि आने वाले सभी वीडियोज़ को नोटिफिकेशन आपको मिल सके। दोस्तों जैसा कि मैंने एग्ज़ाम पोस्टपोन हुआ था, इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी किया गया था वो एम्स की तरफ से, तो मैंने उसी वीडियो में आपको इन्फॉर्मेशन दे दी थी कि अगर पैरामेडिकल का एग्ज़ाम है वो आपका पोस्टपोन नहीं होता है तो आपकी एग्ज़ाम डेट है वो संभावित क्या हो सकती है। तो दोस्तों आपका एग्ज़ाम डेट है वो आपकी डिक्लेयर कर दी गई है और साथ ही आपका जो फाइनल रजिस्ट्रेशन का स्टेटस है वो भी आप कब चेक कर सकते हैं उसकी भी आपको डेट दे दी गई है। तो आपको अब ज़्यादा समय नहीं है, आपको कम समय में किस तरीके से प्रिपरेशन करनी है दोस्तों वो मैं आपको काफ़ी दिनों से प्रत्येक वीडियो में आपको जानकारी देता आ रहा हूँ। तो I hope आपने उनको फॉलो भी किया होगा। और जो बच्चे हैं अभी भी कन्फ्यूज़न में है कि क्या करें क्या ना करें, तो दोस्तों वो काफ़ी दूर हैं और वो जो कन्फ्यूज़न में चल रहे हैं वो अपने आप को सिलेक्शन से दूर ही समझें। तो दोस्तों जो नोटिफिकेशन जारी किया गया है उस पर चलते हैं, डिटेल्स में बता। तो दोस्तों ये rescheduling date of final status and admit card and date of examination ये आपका कंप्लीट दे दिया गया है कि आपका एडमिट कार्ड कब आएगा, आप अपना फाइनल रजिस्ट्रेशन का स्टेटस कब चेक कर सकते हैं और साथ ही आपका एग्ज़ाम कब होगा, तो इसकी डेट है वो दे दी गई है। तो इसमें दोस्तों आपको सबसे पहले तो अपना जो फाइनल स्टेटस की जो डेट है वो आपको देख लेनी है। आपको दो छः दो हज़ार इक्कीस से आप अपना फाइनल रजिस्ट्रेशन की जो स्टेटस है वो देख सकते हैं। आपका बीएससी नर्सिंग पोस्ट बेसिक और पैरामेडिकल तीनों कोर्सेज का rejected application with reason for rejection, तो अगर आपको रिजेक्ट हुआ है तो वो रिजेक्शन रिजेक्ट जो रीज़न है वो भी आपको मेंशन किया हुआ दिखाई देगा। तो अगर किसी कारण वजह से अगर रिजेक्ट हुआ है तो उसका आपको जो डॉक्यूमेंट है वो आपको अपलोड करना होगा। और दोस्तों जो last date of required document for BSc, BSc nursing post basic BSc, तो इनकी जो पैरामेडिकल कोर्सेज की है वो नौ छः दो हज़ार इक्कीस तक है। तो दो छः को आपको जो स्टेटस है वो शो कर देगा और उसके अलावा आपको नौ छः तक आप डॉक्यूमेंट अपने अपलोड करके और जो आपका रिजेक्ट हुआ है तो उसको वापस से सही करवा सकते हैं। जैसे कि किसी के नाम में कोई दिक्कत है, किसी के ओबीसी या जो ईडब्ल्यूएस का सर्टिफिकेट उसमें कोई इश्यू है तो उस वजह से रिजेक्शन हो जाता है, तो उनको आप अपडेट करवा सकते हैं अपना डॉक्यूमेंट सबमिट करवा के। दोस्तों ओबीसी और ईडब्ल्यूएस का मैंने डिटेल्स में वीडियो बता रखा है कि आपका किस डेट से किस डेट के बीच में आपका बना हुआ होना चाहिए, वो सबसे इम्पोर्टेंट है, वो आपको बनवा लेना है। क्योंकि पिछली बार भी ऐसा हुआ था कि काफ़ी अच्छी रैंक आ रही थी ओबीसी वाले बच्चों के, लेकिन उनके पास में ओबीसी का सर्टिफिकेट नहीं होने की वजह से उन्होंने रिन्यू नहीं करवाया, तो उस वजह से दोस्तों उनको जनरल में शिफ्ट किया गया। जनरल में उनको शिफ्ट करने के बाद में उनका सिलेक्शन है वो काफ़ी दूर दूर तक भी नहीं हुआ। तो जो भी एस सी एस टी का है या ई डब्ल्यू एस का या ओ बी सी का, उनके पास सेंट्रल का कास्ट सर्टिफिकेट होना अति आवश्यक है। तो दोस्तों नौ छः दो हज़ार इक्कीस तक आप जो डॉक्यूमेंट जमा करवा के ठीक करवा सकते हैं। उसके बाद में जो आपका एडमिट कार्ड है दोस्तों वो आपका उन्नीस छः दो हज़ार इक्कीस को अपलोड हो जाएगा। और जैसा कि मैंने आपको बताया था कि आपका बीएससी नर्सिंग का पोस्ट बेसिक और पैरामेडिकल का एक ही दिन कंडक्ट करवाया जाएगा, तो वो डेट मैंने आपको 27 जून पहले ही बता दी थी। तो ये 27 जून की है, आपकी तीनों एग्ज़ाम की एक ही दिन में आपको एग्ज़ाम है वो कंडक्ट करवाया जाएगा। तो ये आपका शेड्यूल था। अब आप देख लीजिए दोस्तों आपके पास कितना समय बचा है, मात्र आपके पास में थर्टी डेज़ का समय भी नहीं बचा है। तो थर्टी डेज़ में अब आप क्या-क्या कर सकते हैं। जो बच्चे कन्फ्यूज़न में हैं कि हम क्या करें क्या ना करें, किस तरीके से, अब वो हड़बड़ाहट ना करें और जल्दीबाजी में तो गलत ही करेंगे। तो अच्छे से अब आपको करना क्या है, ये जो स्टडी मटेरियल मेरे द्वारा प्रोवाइड किया जा रहा है उसको आप कंप्लीट करने की कोशिश कीजिए, क्योंकि तीन सब्जेक्ट हैं और साथ ही में जीके का पोर्शन भी है बीएससी नर्सिंग वालों के लिए। तो इनको कंप्लीट करना इतना मुश्किल भी नहीं है, अगर आप पूरी कंसिस्टेंसी के साथ में, पूरे कॉन्सेंट्रेट के साथ में अगर आप करने बैठे तो एक महीने में आप कंप्लीट कर सकते हैं इसको। तो अभी भी समय आपके पास है, अब आपको किस तरीके से इसको यूटिलाइज़ करना है वो आप पे डिपेंड करता है। मैंने लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको पहले ही दे रखे हैं, प्रत्येक वीडियो में बता रखे हैं। कोई डाउट है तो कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं या मुझे इंस्टा पे फॉलो करके वहाँ से भी इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। तो दोस्तों आखिरकार आपकी जो डेट है वो अनाउंस कर दी गई है, तो आप, आप अच्छे से स्टडी करने लग जाइए। और जिन बच्चों का सिलेबस वो कंप्लीट हो चुका है तो वो दो से तीन बार रिवीजन करने की सोचिए। और दोस्तों मैं जल्द ही इसका जो एमसीक्यू है इम्पोर्टेंट वो भी मैं आपको प्रोवाइड करवाने वाला हूँ। तो जिन बच्चों ने परचेज कर रखा है तो उनको ये एमसीक्यू भी है वो प्रोवाइड किया जाएगा, तो अपलोड कर दूंगा दोस्तों, उसका लिंक भी है वो मैं जल्द ही प्रोवाइड करवा दूंगा। तो दोस्तों ये अपडेट आई थी, I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर कोई डाउट है, कोई इशू है तो कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं या इंस्टा पे मैसेज कर सकते हो। टेलीग्राम पे भी दोस्तों आपको ये नोटिफिकेशन मिल जाएगा, तो आप टेलीग्राम पर जरूर ज्वाइन कीजिए। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।